Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, learning in PLC में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं types of PLC programming languages की। जैसे कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं फ्रेंड, पांच टाइप की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं PLC के अंदर, जो कि हैं ladder diagram, sequential function chart, third है आपकी Function Block Diagram, फोर्थ है आपकी Structured Text, एंड लास्ट जो PLC की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो है आपकी Instruction list. बेसिकली फ्रेंड ये पांचों लैंग्वेज हैं प्रोग्रामिंग, ये सभी इंटरनेशनली अप्रूव्ड हैं बाय IEC. IEC का फुल फॉर्म होता है international electrotechnical commission. International electrotechnical commission के थ्रू ये पांचों लैंग्वेज अप्रूव्ड हैं फ्रेंड। अब हम डिटेल में इन सभी लैंग्वेज के बारे में जानेंगे। उससे पहले मैं बताना चाहूंगा फ्रेंड, जो टाइप्स हैं पांच हैं, लेकिन अगर हम कैरेक्टरी में इनको कैरेक्टराइज करें तो ये दो कैटेगरीज में डिवाइड होती है हमारी PLC लैंग्वेज। नंबर फर्स्ट है फ्रेंड आपकी graphical type, PHI graphical type, और सेकंड है फ्रेंड आपकी टेक्सचुअल टाइप, टेक्सचुअल टाइप। तो जो आप पहली तीन देख सकते हैं फ्रेंड, लेडर, सीक्वेंशियल या फिर Function Block Diagram, ये आती हैं आपकी ग्राफिकल में। और जो टेक्सचुअल की बात होती है फ्रेंड, उसमें आते हैं आपके Structured Text लैंग्वेज और इंस्ट्रक्शन लैंग्वेज। मतलब कैरेक्टर कैरेक्टराइज अगर हम करेंगे PLC लैंग्वेज को तो दो कैटेगरीज हैं उसकी, लेकिन हम इनको अगर सेपरेटली डिवाइड करेंगे तो ग्राफिकल के अंदर हमारी तीन लैंग्वेज आती हैं और टेक्सचुअल के अंदर हमारी दो लैंग्वेज आती हैं। चलिए फ्रेंड हम सबसे पहले देखते हैं ladder logic, that is also called as ladder diagram. Basically basically friend जो LADER DIAGRAM है या फिर लैडर लॉजिक है, ये सबसे पहले हमें पता ही है ग्राफिकल टाइप है, और इसको जो हमने डिजाइन किया था उसको हमने रिले लॉजिक को माइंड में रखा था फ्रेंड। रिले लॉजिक का यूज करके हमने डिजाइन किया हुआ है लैडर लॉजिक। इसमें हम फिजिकल क्वांटिटीज का यूज करते हैं फ्रेंड लैडर लॉजिक के अंदर, जैसे कि हमारे स्विचेज हैं, रिलेज हैं, टू कंट्रोल द प्रोसेस। अगर मैं बात करूं फ्रेंड, सिंपल लैडर फॉर्म में प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से रहती है फ्रेंड ये लैंग्वेज, जिसमें जो आप वर्टिकल लाइंस देख पा रहे हैं फ्रेंड, ये वाली, इनको हम रेल बोलते हैं, इन्हीं को हम पावर लाइंस भी बोलते हैं, ये पावर लाइंस भी बोली जाती हैं, पावर लाइन। और ये जो होती है फ्रेंड, इन्हें हम रंग बोलते हैं, आर यू एन जी। तो इन्हीं रंग में हम कनेक्ट करते हैं instructions in the form of symbols, जैसे कि ये होता है फ्रेंड एनओ का सिंबल, ये एनसी का होता है, और ये होता है फ्रेंड आपका आउटपुट का सिंबल। तो इन्हीं सिंबल्स का हम यूज़ करते हैं। कई कई जगह आपको फ्रेंड इस तरह से सिंबल भी मिलते हैं आपको, ये एनओ का है और ये एनसी का है। तो इन्हीं को हम कनेक्ट करते हैं रंग के अंदर टू कंप्लीट अवर, या फिर हम प्रोग्रामिंग को लिखते हैं। अगर हम रीड करने की बात करें तो रीड किस तरह से करते हैं फ्रेंड हम PLC प्रोग्रामिंग को लैडर लॉजिक के अंदर, ये लेफ्ट टू राइट रीड होती है एंड टॉप टू बॉटम। मतलब कोई भी अगर हमें इंस्ट्रक्शन यूज़ करना है, जैसे मान के चलिए हमें एनओ यूज़ करना है, यहाँ पे हमने एनओ यूज़ किया और यहाँ हमने आउटपुट यूज़ किया, तो हम रीड करेंगे left to right and top to bottom. और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना फ्रेंड, जो आपके इंस्ट्रक्शंस होते हैं, जैसे सिंबल्स होते हैं, उसमें इनपुट सिंबल्स हैं, जैसे कि ये एनओ, ये एनसी, ये हम लेफ्ट साइड में कनेक्ट करते हैं और आउटपुट को हमेशा हम राइट साइड में कनेक्ट करते हैं। तो ये है आपका फ्रेंड लैडर लॉजिक के बारे में। अब हम देखेंगे दूसरी programming language that is sequential function chart. इसको हम बोलते हैं SFC। SFC के अंदर फ्रेंड हम यूज करते हैं फ्लो चार्ट का कॉन्सेप्ट। जैसे कि फ्रेंड आपने जो फ्लो डायग्राम्स होते हैं उसके अंदर देखे होंगे, उसमें एक फ्लो होता है जिसको हम फ्लो को स्टार्ट करते हैं, फिर फ्लो का उसमें एंड होता है और बीच में कंडीशंस होती हैं। जैसे कि मैं आपको एक फ्लो डायग्राम बताता हूँ सिंपल सा। ये प्रोग्राम नहीं है फ्रेंड PLC का, ये एक फ्लो डायग्राम है। मान लीजिए कोई स्टार्ट स्टार्ट है और यहाँ पे हमने मोटर स्टार्ट नंबर दे दिया एक नंबर मोटर का। उसके बाद हम बात करते हैं दोबारा कंडीशन की। अगर नो है तो अल-, अलग कंडीशन आएगी, अगर स्टार्ट हो चुकी है यस तो हम लिखेंगे motor is running, motor is running. फिर अगर मोटर रनिंग है यस तो motor to start, motor to start, और ये आपका हो जाएगा एंड। इस तरह से फ्रेंड आपने फ्लो डायग्राम देखे होंगे। ये PLC प्रोग्राम ही नहीं है, ये फ्लो डायग्राम है। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं फ्रेंड क्या होता है, कंडीशंस होती हैं यस और नो के फॉर्म में। ऐसी अगर मैं बात करूं PLC के अंदर Sequential function chart की, तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं फ्रेंड, एक प्रोग्राम हमें लिखा हुआ है SFC का। अब जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर दो चीज होती है केवल फ्रेंड, एक होती है स्टेप, PLC के अंदर मैं बात कर रहा हूं, और दूसरी होती है transition condition, T R A N S I T I O N, transition condition. इन दोनों का यूज करके हम इसमें प्रोग्रामिंग को लिखते हैं। तो फ्रेंड जो आप स्टेप देख पा रहे हैं, तो फ्रेंड जो स्टेप है ये पूरा प्रोसेस होता है पूरे फ्लो का। जैसे कि अगर हम स्टेप को एक्टिव कर देंगे तो जो भी एलिमेंट्स स्टेप से कनेक्टेड हैं वो एक्टिव हो जाएंगे। और वहीं जैसे कि फ्लो चार्ट या डायग्राम के हमने देखा था यस नो कंडीशंस हैं, ऐसी इसके अंदर क्या होगा, स्टार्ट और एंड पोजीशंस होंगी प्रोग्राम में और बीच में कुछ कंडीशंस होंगी। उन कंडीशंस को हम बोलते हैं PLC के अंदर ट्रांजिशन कंडीशंस। तो इनका क्या काम होता है फ्रेंड ट्रांजिशन का, ये क्या करते हैं, एक स्टेप को दूसरे स्टेप से कनेक्ट करते हैं, या फिर हम कह सकते हैं एक स्टेप के स्टेटस को दूसरे स्टेप के स्टेटस को फॉरवर्ड करते हैं या फिर ट्रांसफर करते हैं by the help of conditions. तो जैसे कि फ्रेंड हमने देखा था लेडर लॉजिक, और अगर मैं बात करूं Sequential function chart की, इसके अंदर ट्रबल शूटिंग थोड़ा ईजी होती है, easy trouble shooting, easy trouble shooting, क्योंकि फ्रेंड इसके अंदर कंडीशंस होती हैं नो यस के फॉर्म में, ट्रांजिशन कंडीशंस होती हैं, तो कोई भी अगर हमारा एरर होता है या फॉल्ट होता है तो हम इजीली उसे ट्रबल शूट कर सकते हैं। उसका फ्रेंड थर्ड लैंग्वेज आती है हमारी Function Block Diagram, जिसे हम बोलते हैं FBD। फ्रेंड FBD में क्या होता है, FBD डिस्क्राइब करता है functions between input and output that are connected by block by connecting lines. चलिए मैं एक इसका छोटा सा प्रोग्राम बताता हूं आपको किस तरह से प्रोग्रामिंग होती है इसके अंदर। ये फ्रेंड कोई ब्लॉक है आपका जिसमें आपके इनपुट हैं, इनपुट वन, इनपुट टू, ये आपका आउटपुट मान लीजिए यहाँ पे। तो ये आउटपुट, ये प्रोग्रामिंग लिखने का तरीका होता है फ्रेंड। ये आप आउटपुट आपका हो सकता है किसी इनपुट से कनेक्ट हो दूसरे ब्लॉक के, मान लीजिए वन इनपुट, और यहाँ पे इसका भी आउटपुट होगा एक। सिमिलरली ये सेकंड वाला कोई और ब्लॉक हो सकता है, अब इसका कोई आउटपुट होगा फ्रेंड, वो कनेक्ट होगा हमारे सेकंड इनपुट से। इस तरह से फ्रेंड इसमें जो ब्लॉक्स होते हैं कनेक्टेड रहते हैं by the help of connecting lines. Connecting lines ये होती हैं आपकी कनेक्टिंग लाइंस। फ्रेंड जो Function Block Diagram होता है इसमें काफ़ी सारे अपने ब्लॉक्स होते हैं और डिफरेंट इंस्ट्रक्शंस होते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दूं, ये ऐड का ब्लॉक है, हो सकता है अगर एंड गेट का हम यूज़ करें तो एंड गेट में इस तरह से ब्लॉक होगा। अगर आपको डिवाइड की कंडीशन यूज़ करनी है प्रोग्रामिंग में तो उसका ये ब्लॉक होगा। मतलब जैसे आप देख सकते हैं एंड गेट या फिर ऐड, कोई भी दो चीज़ों को हमें ऐड करना है उसका आउटपुट हमें इस ब्लॉक के थ्रू ईजिली मिल जाएगा। तो ये क्या होती है फ्रेंड, बहुत सिंपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसमें हम प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा शॉर्ट बना सकते हैं। वहीं अगर मैं किसी ऐड करना है मुझे by the help of ladder logic, तो मुझे हर एक रंग में हर एक क्वांटिटीज़ को, सिंबल्स को कैरेक्टराइज करना पड़ेगा प्रोग्राम रन करने के लिए। वहीं अगर हम इसकी बात करें तो सिंपल हम एक ब्लॉक के थ्रू अपना काम कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड इसकी जो ट्रबल शूटिंग होती है वो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होती है। Function Block Diagram की ट्रबल शूटिंग और भी ज़्यादा टिपिकल होती है, बिकॉज फ्रेंड अगर कोई भी इसमें फॉल्ट या एरर होता है तो हम इजीली ब्लॉक्स के अंदर पता नहीं लगा सकते। वहीं अगर मैं बात करूं लेडर लॉजिक की, तो उसमें हम स्पेसिफाई करते हैं एक एक इंस्ट्रक्शन को इन द फॉर्म ऑफ रंग्स, तो हम इजीली अपने एरर को ट्रबल शूट कर सकते हैं।
तो इस तरह से प्रोग्रामिंग होती है फ्रेंड Function Block Diagram में। इसके बाद जो दो लास्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बचती है फ्रेंड, Structured Text और Instruction list, इसको मैं किसी और वीडियो के अंदर कंप्लीट करूंगा, नहीं तो फ्रेंड बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी फ्रेंड और मज़ा नहीं आएगा समझने में। तो आज की जो हमने बात करी है, तीन लैंग्वेजेस को हमने कवर किया हुआ है, LADER DIAGRAM, SFC और FBD। तो आशा करता हूँ फ्रेंड तीनों लैंग्वेजेस आपको समझ में आई होंगी कि किस तरह से काम होता है इन तीनों लैंग्वेजेस में या क्या डिफरेंसेस हैं। इसके बाद भी फ्रेंड अगर आपको कोई डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, हम बहुत जल्द अपने PLC प्रोग्रामिंग स्टार्ट करने वाले हैं। बस ये एक दो वीडियो और बची हैं, उसके बाद हम सीधे प्रोग्रामिंग के ऊपर आने वाले हैं फ्रेंड। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है फ्रेंड लाइक कीजिए और बने रहिए मेरे चैनल के साथ। अगर आप देखना चाहते हैं industrial industrial automation and circuit designing, PLC SCADA या फिर हाइड्रोलिक्स के बारे में आपको नॉलेज लेनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। Thank.